चाइना हर बार कुछ नो कुछ ऐसे कांड करता है जिसकी वज़े से उसका खाम्याजा पूरी दुन्या को भुगितना पड़ता है ऐसे में एक बार फिर चाइना का बिकावू हुआ रोकेट मालदीब पर आके गिरा है जहां पर भारी तबाही मची है और ऐसे में मालदीब पर इस रोकेट की भरपाई और उसका नुकसान कौन भरेगा रोकेट लॉंच किया था जहां उस रोकेट का नाम था लोंग मार्च 5E रोकेट जो चाइना स्पेस में अपना एक स्पेस स्टेशन बना रहा था जिसके लिए वह रोकेट पार्स लेके जा लेकिन जैसे ही धर्ति की कख्षा से बाहर निकला वह रोकेट पूरी तरह से बेकाबू हो गया और चाइना उस रोकेट पर से पूरी तरह से अपना कंट्रोल खो बैटा एसे में यह बेकाबू रोकेट 90 मिनिट में धर्ती का एक चक्र पूरा कर रहा था इतनी पेज रपता तरफ यह रोकेट गोम रहा था और इसी वज़से इस रोकेट की वज़से पूरी दुनिया खत्रे में थी अगर यह रोकेट किसी आबदी वाले शेत्र में गिरता किसी बड़े शहर पर गिरता तो हजारों लोगों की जाने जा सकती थी क्योंकि इस रोकेट का वजन 21 तन वजनी है और इसका जो लंबाई है वो 101 फिट से भी अधीक है इसी वज़से पूरी दुनिया इसे गबराय हुई थी और सभी अंतरिक्स एजनसी इस रोकेट को ट्रेक करने की कोशिश कर रही थी लेकिन इसकी रफ़तार इतनी तेज थी कि ये ट्रेक नहीं हो पा रहा था और इसकी लोकेशन ट्रेक नहीं हो पा रही थी और ये कहा गिरेगा इसका भी नहीं पता लग पा रहा था लेकिन ऐसे में कहा जा रहा था कि यह रोकेट न्यूवार्क शहर पर गिरेगा ऐसे में अमीरियका की सरकार इसे लेकर पूरी तरह स लेकिन यह जैसे ही जैसे आगे बढ़ता रहा और धर्ती के गूरत्व अकरशन के संपर्क में आते ही हिंद महासागर में मालदिप में आकर गिरा है एक दिन हमारे भारत के पास में ही मालदिप में यह रोकेट गिरा है वहाँ पर कितनी तबाही मची है इसको गिरने के लेकर अभी तक कुछ साप नहीं हो पाया है लेकिन जैसे ही इसको गिरने से वहाँ पर अगर आबादी बाले शितर में ये रोकेट गिरा होगा तो कई लोगों की जाने गई होगी जिसकी वज़स इसका खामियाजा चाइना को भरना पड़ सकता है या फिर दोनों देश के बीच तन कार्णा वाइरस गोटा था और देर देकंटी फील गया औहों फुल दूना को अपने Shareपिबben ले लिया है और आजो आसा में यह रोकेट भी च।ा था लेकिन ये मालबीद में गिरा है जिसवहां पर भारी नुकसान होने कि आशंका है ऐसे में मालदिप की सरकार क्या करेगी इसे लेकर ये देखने वाल बात होगी दोस्तों देख सकते हैं इसके राकेट में कितनी तेजी से दर्टी पर हिट क्या था और आस्मा में कितनी तेजी से गुलरा